नमस्कार किचन सेफ माश्टर में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग बनाएंगे लोकी और चने दाल की सबजी इसके लिए हमने एक लोकी ली है बहुत बड़ी लोकी है लेकिन मैं आधा की सबजी बनाऊंगी और यह धाई सो गराम चने की दाल है जिसको हमने दो घंटे पहले भीगो दिया था और यह अच्छी तरह से फूल गए है तो इसे अलग रख देते हैं और लोकी को पहले काट लेते है जितनी लोकी हमें बनानी है उतनी हम काट लेंगे इतने लोकी हम बनाएंगे और इसे हम छेल कर छोटे-छोटे पीसे में कर लेंगे लोकी को हमने छेल लिया है अब हम इसे धो कर इसके छोटे-छोटे पीस बना लेते हैं लोकी को काट कर हम तयार कर लिए है तो चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में तो देखिए करा ही मेरा कर देते हैं तो देखें तिए हमारा गरम हो गया है भी आन सब्सक्राइब करना है हम देखें तेल आसे लटकी के डाल देखें आप शबन इह तो देखेंगा आपकाईफ कर देखें Weight सब्सक्राइब को कूकर कोशें न हुकशा को तेल गरम होने देते हैं, तो तेल हमारा गरम हो गया, अब हम इसमें डाल देते हैं, आधा चमजीरा, एक तेज पत्ता, दो सुखी लाल मिर्चे, थोरी सी पकने देते हैं इसे, तो ये पक गए हैं, दोस्तों देखें, ये एक बारी कटा हुआ प्याज है, बड़ा प्याज ल देंगे, इसे हमारे प्याज जल्दी गल जाएंगे, दिला देते हैं, अब हम भूल गया, हम इसमें डाल देते हैं, लहसुन और हरी मिर्टी का प्याज, इसको हम ठोरी सी भूल लेंगे, अब हम डालेंगे इसमें धन्या पोड़ा, एक चमज, और अधा चमज, कस्मीरी ला मिर्टे, इसे कलर बहुत अच्छा आएगा, और डाल देंगे, हल्दी पोड़ा, अब सारे मसाले हमने इसमें डाल दिया है, मसाले को अच्छी तरह से भूल लेंगे, जब तब की इसे तेल अलग ना होने लगे, तो देखे दोस्तों मसाले हमारे फ्राइ हो गया, अब हम इ गिंगो के रखे से, और इसे हम दी मिनट के लिए भून लेंगे, जाइदा नहीं भूनना है, तो देखे दोस्तों दाल हमारे भून गए है, अब हम इसमें एड कर देते हैं फ्राइ की हुई लौकी, अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं, तो अब हम एड कर रहे है इसमें पानी, ज़रौत के हिसाब से पानी डाल लेजिएगा, चाबल में खाना है तो ज्यादा पानी, रोटी में खाना है तो कम पानी डालेगा, फिर से इसमें मिला लेंगे द भाव देगी आने तकी हम पकने देएक दोस्तोंен फोलकर चेक कर लेते हैं दखेजी का तैकम मुला क्यात देगी का करणियो इंगी या नहीं पके हैं तो यह दाल हमारे पक कर एड़ी हो गए हैं तो सब्जी बन कर तयार है अब हम इसे सर्व कर देंगे तो देखिए सब्जी को हमने सर्व कर दिया है और हमें आसा है कि आप लोगों को यह वीडियो बहुत अच्छा लगेगा तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा थेंक यू